हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि दोस्तों whatsapp की फ़ोटो वीडियो दोस्तों gallery में save नहीं हो रही है, तो दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों whatsapp के अंदर काफ़ी दिनों से दोस्तों ये प्रॉब्लम चल रही है कि जब भी आप कोई whatsapp पे फ़ोटो वीडियो दोस्तों save करते हो ना, तो वो gallery के अंदर शो नहीं करता है। इस प्रॉब्लम को दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको लाइव सोल्व करके दिखाने वाला हूँ। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने whatsapp की फ़ोटो वीडियो को दोस्तों gallery में शो करवा सकते हो। तो, तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना यदि आपको अपनी whatsapp की फ़ोटो वीडियो को दोस्तों gallery के अंदर शो करवाने हैं तो। सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पे तीन चार सेटिंग करनी है जो कि दोस्तों काफ़ी ईजी है। और आपको यहाँ पे पहला सेटिंग स्टार्ट होता है। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे मैं यहाँ पे आपके सामने दो फ़ोन लिया हूँ ताकि मैं आपको लाइव दिखा सकूँ। और दोनों फ़ोन के अंदर दोस्तों यहाँ पे मैं एक दूसरे पे मैसेज करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे हाई लिख रहा हूँ ना, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये टाइपिंग दिखा रहा है और ये मैसेज यहाँ पे आ भी जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैसेज आ गया। यहाँ से भी दोस्तों कोई सा भी एक मैसेज मैं लिख के यहाँ पे भेज देता हूँ। यानी अभी जो मेरा whatsapp है ना दोस्तों प्रॉपर अच्छे से वर्क कर रहा है, इसका दिखाने का मतलब ये है। अब सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे तीन सेटिंग ऑन करनी है। जैसे कि मान लो ये वाला जो फ़ोन है ना दोस्तों, इस फ़ोन के अंदर मैं यहाँ पे कोई सा भी फ़ोटो वीडियो भेजूंगा और आपको दिखाऊंगा कैसे शो करेगा। सबसे पहले दोस्तों इस फ़ोन के अंदर मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, अपनी दोस्तों यहाँ पे gallery से कोई सा भी दोस्तों एक फ़ोटो वीडियो भेज देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मैंने इस फोटो को सेलेक्ट कर लिया है और आपके सामने लाइव दोस्तों यहाँ पे मैं इस फोटो को यहाँ पे इस whatsapp के अंदर भेज देता हूँ। और जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि दोस्तों इजीली ये जो फोटो है यहाँ पे आ चुका है। अब मैं दोस्तों इसे डाउनलोड भी कर लेता हूं और डाउनलोड करने के बाद आपको यहां पे मैं दिखाना चाहता हूं क्या दोस्तों ये फ़ोटो मेरी gallery के अंदर शो कर रहा है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं दोस्तों अपनी gallery को ओपन करूंगा और आपके सामने यहां पे दोस्तों लाइव दिखाने वाला हूं। तो आपको यहां पे मैं एल्बम के अंदर जा रहा हूं, तो दोस्तों यहां पे ऑल मीडिया के अंदर जाऊँगा तो दोस्तों यहाँ पे कहीं पर भी दोस्तों ये जो फोटो है ना दिख नहीं रहा है। और दोस्तों आपके भी फ़ोन में सेम ऐसे ही प्रॉब्लम होती होगी जो कि दोस्तों ये फ़ोटो है ना वो दिखेगा ही नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे एक अलग से और भी दोस्तों फोल्डर होते हैं जो कि अदर के अंदर जाओगे ना तो दोस्तों आपको यहाँ पे whatsapp का एक ऑप्शन मिलता है, WhatsApp photo video. तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये जो फोटो है ना नहीं दिख रहा है और यहाँ पे भी नहीं दिख रहा है। तो आखिर में दोस्तों ये फ़ोटो शो करवाने के लिए हमें दोस्तों कौन सा सेटिंग करना होगा, तो चलिए फटाफट से हम लोग दोस्तों सेटिंग को जान लेते हैं। इसके लिए हमें करना क्या है कि इस whatsapp के अंदर अब हमें सेटिंग करना स्टार्ट कर देना है। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना है कि बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है, सेटिंग के अंदर आने हैं और आपको यहाँ पे पहला जो सेटिंग है दोस्तों चैट के अंदर आने हैं। और आपके फ़ोन में दोस्तों ये जो मीडिया विजिबिलिटी यदि दोस्तों ऑफ होगा तो आपको इसे ऑन ही रखना है। इसे ऑन रखने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको ये जो फोटो वीडियो वाला जो सेटिंग है ना आपको यहाँ पे तो करना ही है। इसके बाद दोस्तों आपको बैक करके एक और सेटिंग करनी है जो कि दोस्तों स्टोरेज के अंदर मिलेगी।
आपको सेम यहाँ पे स्टोरेज के अंदर आने हैं और आपको यहाँ पे स्टोरेज के अंदर आओगे तो मीडिया ऑटो डाउनलोडेड का दोस्तों एक बटन होता है, जो कि दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सब में ऑटो, यहाँ पे फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट सब में दोस्तों टिक होना चाहिए। यहाँ पे ऑल मोबाइल पे, यहाँ पे ऑल मीडिया पे कर दिया हूँ। और यदि आपका वाईफाई से कनेक्टेड हो तो भी इस कंडीशन में दोस्तों आपको यहाँ पे ओके कर देना है और रोमिंग के कंडीशन में भी दोस्तों आपको यहाँ पे ओके कर देना है। दो सेटिंग दोस्तों यहाँ से अभी कंप्लीट हुआ है और बाकी के दोस्तों जो सेटिंग है ना अभी बाकी है। तो दोस्तों यहाँ पे हम जो फटाफट से और जो सेटिंग है ना वो भी कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों ये जो बंदा है ना, इस बंदे से यदि जो फोटो वीडियो है यदि इस फ़ोन के अंदर gallery में शो नहीं हो रहा है तो दोस्तों सबके फ़ोन पे यानी कि सबके कॉन्टैक्ट पे वो आपको सेटिंग करनी होगी, ध्यान से देखना। जैसे कि ये वाला बंदा है, इस बंदे का मैं चैट ओपन करूंगा, यहाँ पे इसका प्रोफाइल ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना, यहीं पे काफ़ी सारे लोग मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से दोस्तों उनका जो फोटो वीडियो है वो दोस्तों gallery के अंदर शो नहीं करता है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखना, आपने तो मीडिया विजिबिलिटी को ऑन किया, बट दोस्तों यहाँ से क्या है, ऑफ है, और यहाँ से ऑन होगा भी नहीं। क्यों नहीं होगा? अब दोस्तों यहाँ पे जब तक ये डिसअपियरिंग मैसेज दोस्तों ऑन है तब तक दोस्तों आपका ऑटो फोटो वीडियो डाउनलोडेड दोस्तों जो मीडिया gallery होता है उसके अंदर जाएगा ही नहीं। तो सबसे पहले तो आपको ये डिसअपियरिंग मैसेज का जो टाइमर है इसे बंद कर देना है। बंद करने के बाद अब आपको फिर से यहाँ पे नीचे आने हैं, मीडिया विजिबिलिटी को दोस्तों यहाँ से अब आपको ऑन कर देना है। आपके फ़ोन के अंदर डिफ़ॉल्ट दोस्तों ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपने दोस्तों कई सारी सेटिंग कर दिया। अब दोस्तों बात आती है कि अब यहाँ पे आपको फिर भी फोटो वीडियो भेजोगे ना तो दोस्तों वो शो नहीं करेगा। अब यहाँ पे चलिए एक बार फिर से मैं आपको लाइव यहाँ पे दिखा देता हूँ gallery के अंदर। दोस्तों सेम इसी फोटो को मैं भेज के आपको दिखाऊंगा। तो सेम यही दोस्तों मैंने फोटो को यहाँ पे ले लिया है, फिर भी दोस्तों ये अभी आपके gallery के अंदर शो नहीं करेगा, फिर भी नहीं शो करेगा जब तक दोस्तों आप जो लास्ट वाला जो सेटिंग है ना उसे ऑन नहीं करोगे, क्योंकि ये तो प्रोसेस आपको फॉलो करने ही है। ये आपको फॉलो करोगे तभी दोस्तों जो लास्ट वाला प्रोसेस है वो काम करेगा। यहाँ पे फोटो जो है ना दोस्तों डाउनलोड हो चुका है, बट दोस्तों यहाँ पे हम फिर से gallery के अंदर जाते हैं और यहाँ पे दोस्तों जो whatsapp का जो फोटो वीडियो वाला जो फोल्डर है वहाँ पे हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो कि दोस्तों मैं आपको यहाँ पे whatsapp का डॉक्यूमेंट में जा रहा हूँ तो फोटो नहीं दिखा रहा है, whatsapp का वीडियो के अंदर जा रहा हूँ तो फोटो नहीं दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको लास्ट में एक सेटिंग करनी है जो कि दोस्तों आपको ध्यान से इस वीडियो को देखना है, क्योंकि दोस्तों यदि आपने यहाँ पे गलती कर दिया तो ज़िंदगी में आपका whatsapp का फोटो वीडियो कभी भी gallery के अंदर शो नहीं करेगा। दोस्तों whatsapp के अंदर ये शायद प्रॉब्लम है, पता नहीं क्या है। पहले दोस्तों gallery के अंदर शो करता था, बट दोस्तों जैसे जैसे फीचर्स बढ़ते गए उसके दोस्तों यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको नुकसान भी हो रहा है, जो कि आपको यहीं पर ये आप देख ही सकते हो कि आपका जो फोटो वीडियो है वो आपका gallery के अंदर शो नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले आपको इस फोटो वीडियो को दोस्तों gallery के अंदर शो करवाने के लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर दोस्तों फाइल मैनेजर को ओपन करना है। सबसे पहले आपका जो यहाँ पे फाइल मैनेजर होता है ना, जो स्टोरेज होता है इंटरनल, वो ओपन करना है। आपको फ़ोन स्टोरेज के अंदर जाने हैं।
यहाँ पे जाओगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक सेटिंग ऑन करनी है, जो कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको यहाँ पे सबसे पहले एंड्रॉयड को ओपन करना है और यहाँ पे मीडिया को ओपन करना है। मीडिया को ओपन करोगे ना तो दोस्तों आपको यहाँ पे whatsapp का एक फोल्डर दिखेगा और फिर से यहीं पे आपको whatsapp का एक फोल्डर दिखेगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है कि देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ जो फोटो होते हैं ना दोस्तों, वो आपको यहाँ पे कुछ हिडन दोस्तों फोल्डर भी होते हैं जो कि आपको दिखते नहीं है। आपको यहाँ पे टू डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग के अंदर यहाँ पे आ जाने हैं। यदि दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर डिस्प्ले हिडन फाइल दोस्तों यदि इस तरह से बंद होगा तो आपको सबसे पहले तो इसे ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, फिर से एंड्रॉइड के अंदर आने हैं, मीडिया के अंदर आने हैं और यहाँ पे दोस्तों whatsapp को सिलेक्ट करना है, whatsapp को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे दोस्तों फिर से मीडिया के अंदर आने हैं और मीडिया के अंदर आओगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे इमेज या फिर दोस्तों फोटो के अंदर जाने हैं। तो आपको यहाँ पे दोस्तों जो भी आपने जो फोटो वगैरह है दोस्तों आपका यहाँ पे दोस्तों हो सकता है प्राइवेट वगैरह फोल्डर होते हैं जो कि उसके अंदर चला जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि आज के दोस्तों डेट में ये वीडियो बन रही है, पंद्रह अक्टूबर है और ये जो फोटो है यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, बट दोस्तों gallery के अंदर शो नहीं कर रहा है। क्या आप देख सकते हो इसमें और इसमें दोस्तों कोई अंतर है? बस दोस्तों डिस्प्ले का अंतर है, यानी कि दोस्तों इसकी क्वालिटी थोड़ी डिस्प्ले के हिसाब से अलग दिखा रही है और इसकी अलग दिखा रही है। अब हम दोस्तों इस फोटो को ना अपने gallery के अंदर शो कैसे करवाएंगे, तो आपको फिर से यहीं पे एंड्रॉइड पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत यह है ना कि एक बार बैक करो तो पूरा का पूरा ही बैक हो जाता है। मीडिया के अंदर मैं क्लिक करूँगा, whatsapp के अंदर जाऊँगा, फिर से whatsapp के अंदर जाऊँगा, फिर से मीडिया के अंदर जाऊंगा और यहाँ पे दोस्तों ये जो whatsapp इमेज है ना इसके अंदर जाऊंगा। अब यहाँ पे जाओगे ना तो दोस्तों आपको यहाँ पे प्राइवेट के नाम से भी हो सकता है एक फोल्डर हो, या फिर आपको एक बार ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मेरे फ़ोन के अंदर ये जो प्राइवेट है ना इसके अंदर ये फोटो आके छुपा है, तो इसके ऊपर दोस्तों हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो फोटो है ना, या तो हम इसका एक कॉपी बनाएंगे या तो फिर दोस्तों डायरेक्टली हम यहाँ से मूव कर देंगे। जो भी फोटो जब जब दोस्तों आपके फ़ोन gallery के अंदर यानी कि whatsapp के यहाँ पे डेटा के अंदर, मीडिया डेटा के अंदर जब भी आएगा तो आपको यहाँ से दोस्तों मूव कर लेना है या तो कॉपी कर लेना है। पे मूव पे क्लिक करता हूँ और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डीसीएम के अंदर आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। यहाँ पे डीसीएम के अंदर कैमरा होता है जो कि दोस्तों इसी के अंदर आपको पेस्ट कर देना है। मूव here पे क्लिक कर देता हूँ। अब आप यहाँ से देख सकते हो कि ये जो फोटो है ना दोस्तों हट चुका है। और यहाँ पे मैं अपनी जो gallery है दोस्तों, जो अपना फाइल मैनेजर है वो एक बार ओपन करके आपको दिखाता हूँ। अब मैंने आपको यहाँ पे फाइल मैनेजर को ओपन किया और यहाँ पे ये जो फोटो है ना इसी के अंदर मैं जाऊँगा और आप देख सकते हो कि दोस्तों ये जो ऊपर में कैमरा है ना इसके अंदर ये फ़ोटो आ चुका है। यहाँ पे ये जो फोटो है आ चुका है। अब दोस्तों आपको अपनी gallery के अंदर शो कैसे करेगा, तो एक बार बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद दोस्तों आप जो भी दोस्तों गूगल का फ़ोटो जो एप्लीकेशन होता है या फिर दोस्तों जो डिवाइस का फ़ोटो एप्लीकेशन है होता है, वहाँ पे जाओगे और आपको दोस्तों ये जो फ़ोटो है ना दोस्तों gallery के अंदर शो कर देगा। बहुत ही ईजी है, बस दोस्तों आपको समझने का फेर है, काफ़ी ईजी है। बट दोस्तों यहाँ पे चीज़ें ये नहीं है दोस्तों whatsapp के अंदर ये शायद क्या प्रॉब्लम है जो कि दोस्तों कोई भी फ़ोटो वीडियो वो gallery के अंदर शो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आपको वहाँ पे करना है सारे के सारे दोस्तों जो फ़ोटो है ना वहाँ से उनको कॉपी कर लेना है या फिर मूव कर लेना है। और आपको दोस्तों अपने कैमरे के अंदर जो यहाँ पे मैंने आपको मूव करके बताया, यहाँ पे आपको फाइल मैनेजर को ओपन करके और यहाँ पे मैंने मूव किया, सेम ऐसे ही दोस्तों आपको मूव कर लेना है। यहाँ पे मैंने इस तरह से कॉपी करके और यहाँ पे दोस्तों ये जो डीसीएम होता है ना, ये आपके gallery का दोस्तों इस तरह से जो भी gallery में फ़ोटो होता है ना यहाँ पे भी होते हैं, जो आपके कैमरे का होता है वो यहाँ पे दिखता है। तो डीसीएम के अंदर आपने जो अपने फ़ोन से फ़ोटो वगैरह खींचते हो ना, वो सारे के सारे दोस्तों यहीं पे होते हैं। तो इसी फोल्डर के अंदर दोस्तों आपको ले आके मूव कर दोगे तो दोस्तों ये जो आपका फ़ोटो वीडियो है ना जो whatsapp के अंदर आता है वो आपके gallery के अंदर शो करने लगेगा। दोस्तों हो सकता है आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत अच्छे से समझ में नहीं आया हो तो आप दोबारा से वीडियो को देख लेना। बट दोस्तों जो चीज़ें हैं ना मैंने सही से बताया, इसमें कहीं से मैंने झोल झाल नहीं किया है। आप एक बार अच्छे से अपने फ़ोन के अंदर ये सब चीज़ कर कर देखना दोस्तों, आपके फ़ोन के अंदर दोस्तों जो gallery है ना उसके अंदर whatsapp की फ़ोटो वीडियो डेफिनेटली दोस्तों शो कर जाएगी। I hope कि दोस्तों जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया है ना वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, अपने फैमिली परिवार में भी शेयर करना ताकि उन्हें भी इस चीज़ को पता चल सके। मिलते हैं दोस्तों इसी तरह की एक और न्यू इंटरेस्टिंग और दोस्तों कमाल के वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।